लेकिन अब जब आपने फीमेल फैक्टर पूछा तो उसके ऊपर आते हैं। जब मैं इंजीनियरिंग के लिए तैयारी करने के लिए आया था तो गया था तैयारी करने, लेकिन वहाँ पर एक बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही खूबसूरत लड़की दिखी। और हमारे साथ क्या होता है ना कि हमें पैम्पर किया गया और हम इंटेलिजेंट थे, तो ऐसा लगता है पढ़ाई सब कुछ है, और दूसरी डायरेक्शन में सोचते थे, किसी लड़की के बारे में सोचते थे, घर वाले कहते थे कि नहीं पढ़, मम्मी स्पेशली कहती थी कि तू पढ़ना ही और कुछ नहीं करना, तो उस डायरेक्शन में जाना चाहते थे लेकिन कभी गए नहीं। तो टैग लगा हुआ था इंटेलिजेंट इंटेलिजेंट, लेकिन बाहर जब हवा लगती है तो you know वही चीज़ करने का मन करता है जिसके लिए बार बार रोका गया था।
हम्म।
तो एक खूबसूरत लड़की दिखी और मैं देखते ही भाई वन साइड लव होता है वो हो गया मुझे। और लड़कों के साथ प्रॉब्लम होती है कि you know हमें बहुत जल्दी हो जाता है, लड़कियां मेच्योर होती हैं, उनको पता होता है, लड़के बस मैं फिसल गया।
हम्म हम्म।
और अब हुआ कुछ यूं कि छः महीने तैयारी करने के लिए गया था, लेकिन छः महीने बस वही देखते रहता था कि वो क्या करती है।
हम्म।
बिकॉज़ मैंने, क्योंकि वो दिखी मुझे, उन्हीं के घर पे मैंने, मैं रिवेल करना चाहता हूँ कि उन्हीं के घर पे मैंने किराए पे एक कमरा लिया था। मैं उन्हीं को ही ताड़ता रहता था, देखता रहता था। फर्स्ट you know पहली बार ऐसा कुछ फील कर पा रहा था मैं। अब उस चक्कर में मेरा जो ए ट्रिपल का प्रिपरेशन करने के लिए गया था, पेपर हो गया ख़राब।
हम्म।
तो इनिशियली इमेज ऐसी थी कि बहुत इंटेलिजेंट है, लेकिन फाइनली जो पेपर ख़राब हो गया और रिजल्ट आया नहीं। अब हमारी कोचिंग वाले कहने लग गए अब लास्ट पेपर बचा है, अब घर पे जाके पेपर देना, एक ही महीना बचा है, आरपीटी का एग्जाम होता है, तो अब क्या करें, अब सब कुछ सिलेबस तो ख़त्म हो गया, पेपर भी ख़राब हो गया, उसमें सिलेक्शन हुआ नहीं, एक स्टेट लेवल का एग्जाम का पेपर बचा था, घर पे जाके प्रिपरेशन करनी थी। दिल की बात तो दिल में रह गई, कभी बताया ही नहीं। देख रहे हैं उस लड़की को लेकिन कभी बोल ही नहीं पाए। हाँ थोड़ा बहुत you know जब भी सामने एक दूसरे फेस टू फेस होते थे तो मुस्कुराते थे। हमारे यहाँ इंडिया में थोड़ा you know मुस्कुराते हैं तो उसको ओवर रेट किया जाता है, तो हम हमारे हिसाब से तो मुस्कुराई है, इसका मतलब कुछ बात है, लेकिन उसके हिसाब से कुछ नहीं था। <laughs> तो हुआ क्या कि अब जा रहे हैं तो मैंने सोचा कि नहीं यार ऐसे तो नहीं जाएंगे यार, छह महीने किसी के लिए इतने दिए हैं, पेपर खराब कर लिया, जो करने आए वो किया नहीं, तो ऐसे तो नहीं जाएंगे।
हम्म।
तो मौका तलाश रहा था मैं, और अब बस की टिकट थी दो दिन बाद की, घर ही जाना था, जैसे तैसे करके मैं पहुंच गया, मुझे मौका मिल गया। और बहाना क्या था, मैं जा रहा हूँ तो मिल लूँ सबसे।
हम्म।
तो उनकी जो मम्मा थी उन्होंने बोला हाँ नीचे बैठी है, मिल लो सबसे मिल लो। तो मैंने कहा मिल लेते हैं। <laughs> मैं नीचे गया और एक्चुअली मैं बताता हूँ, मतलब इसको आप पता नहीं किस वे से देखोगे सब लोग, मैंने उनको कुछ I love you I love you कुछ नहीं बोला, स्ट्रेट फॉरवर्ड, बिकॉज मुझे ऐसा फीलिंग था कि यार ये है जो मेरी ना वाइफ बन सकती है, मुझे संभाल सकती है।
हम्म।
मेरे में ना बहुत एनर्जी थी, बहुत जो, और एक्चुअली वो एनर्जी जो है ना उस उस एज में ना डिस्कार्टेड होती है, डिफ्यूज्ड होती है, पर अलाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
हम्म।
तो कोई तो वो अलाइन करने के लिए मुझ में वो, उसमें वो दिखता था कि मुझे वो संभाल लेगी।
और मैं थोड़ा चाइल्डिश भी था, पर एनर्जी बहुत थी।
हम्म।
तो फाइनली मैंने उनको लिटरली मैंने उनको बोला कि आ, मुझे आपसे एक बात कहनी है। तो उनको थोड़ा सा लगा कि कुछ बोलने वाला है, पर उनको ये एक्सपेक्टेड नहीं था मैं ये बोलूँगा। एक्चुअली मैंने बोला कि मुझे आपसे शादी करनी है।
<laughs> सत्रह साल की उम्र में।
हाँ, पर उसके बाद जो उसने बोला वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
वाह।
वहाँ से मेरी लाइफ का टर्न अराउंड हुआ।
ओके।
तो मैं ब्रीफ में बताता हूँ बिकॉज़ वो बहुत सारी बातें हुई थी, बट ओवरऑल उन्होंने चार बात बोली। पहली बात तो यार आप मॉम डैड के पैसों पर ये करने आए हो क्या? पहली लाइन, आई वाज शॉक, ये क्या है? दूसरी लाइन, तुम जब शुरू में आए थे तो तुम बहुत इंटेलिजेंट लगते थे, लेकिन तुम्हारा सिलेक्शन भी नहीं हुआ, तुम अपनी पढ़ाई पे ध्यान क्यों नहीं देते?
हम्म।
और वो इतनी मेच्योर बात क्यों करी थी मैं आपको आज बताता हूँ। मैंने कभी पॉडकास्ट नहीं बताया, मुझसे वो पाँच साल बड़ी है, तो वो बहुत मेच्योरली मुझसे ये सारी बातें बोल रही थी।
हम्म।
बहुत सारी बातें हुई, तो उसमें तीसरी बात ये थी कि एक सलाह देती हूँ। मैंने कहा हाँ प्लीज़। उन, उनको मेरी एज पता थी, एक सलाह देती हूँ। मैंने कहा हाँ प्लीज़, कि तुम ज़िंदगी में कुछ बन जाओ, सफल हो जाओ, तो तुम्हें सब कुछ मिलेगा। उसके बाद की लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो शायद मैं भी।
<laughs>
And I was like okay, मुझे खुशी इस बात की थी कि you know वो वाइब, वो जो you know वो जो पहला प्यार सोच रहा सिर्फ मेरे अंदर ही है, वो वहां पे भी थोड़ी बहुत आग थी। तो मैं थोड़ा हो गया कि ठीक है कुछ हो सकता है, but I have to you know prove myself, मुझे कुछ करना पड़ेगा।
हाँ। हाँ।
उसके बाद बहुत कुछ हुआ, बट हाँ ये ओवरऑल ये था कि मुझे पता लग गया आग वहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, अब मुझे प्रूफ करके दिखाना है, बिकॉज वो मुझसे पाँच साल बड़ी है और ऑब्वियसली इतने सारे you know रिश्ते आते हैं, ऑब्वियसली कैसे होगा, तो I have to prove myself.
हम्म।
मैं कुछ करता ही नहीं था। तो एक लड़की का कंसर्न बड़ा होता है कि मैं अपने मॉम डैड में, उसका कंसर्न तो यही था कि देखो मेरे माँ बाप राजी नहीं है तो मैं नहीं कर सकती, हाँ I like you, but नहीं, you have to prove yourself, that's it.
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसके बाद मैंने बहुत मेहनत की, एक महीना जो मैंने छह महीने नहीं की थी, आरपीडी का एग्जाम निकाला, और उसके बाद मैंने जो राजस्थान का जो प्राइवेट में टॉप इंस्टीट्यूट है वहाँ मेरा सिलेक्शन हो गया। फाइनली मैं इंजीनियरिंग करने के लिए गया।
पूरे मोटिवेशन के साथ शादी करने के लिए। उन्हीं से शादी करी।
हाँ फाइनली अगली लाइन बोलना भूल गया, तो ये क्लाइमेक्स है।
ओके।
आ, वो क्लाइमेक्स क्या है कि आज वो मेरे साथ है और मेरी सफलता में पूरा पूरा उसका हाथ है।
वाह ब्यूटीफुल भाई। भाभी जी के बारे में और कुछ बताइए।
आ, उसकी बहुत वो शी इज़ अमेजिंग, उसने मेरा पूरा लाइफ चेंज कर दिया। मैं एक मैं बिल्कुल स्पिरिचुअलिटी में नहीं था, मैं भगवान भगवान कुछ नहीं मानता था, साइंस का स्टूडेंट था, मुझे लगता था जो दिखता है वही है।
हम्म। हम्म।
बट उसने जब वो, और ये इसी वजह से मेरी एनर्जी डिस्कार्टेड थी, डिफ्यूज थी, वो उसने अलाइन किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो मेरी जस्ट अपोजिट है।
वो डिवोटी है, वो कृष्ण भगवान को बहुत मानती है।
हम्म।
और इनफैक्ट मैं आपको बताता हूँ कि वो ओशो को बहुत पढ़ती थी, रीडर थी। और इनफैक्ट एक बार ऐसा मोमेंट था जब मैं अपने बारे में नहीं बता रहा हूँ, अपनी वाइफ के बारे में स्पेशली पहली बार बता रहा हूँ कि uh, उनको उनके पेरेंट्स ने भेजा एक आश्रम में, वो नाइन्थ क्लास में भेज दिया था। तो उनको लगा कि मतलब तब तो वो किड थी तो ठीक है आश्रम में भेजते हैं, देखते हैं क्या होता है। बट दो साल बाद वो आना ही नहीं चाहती थी, उसको ज़बरदस्ती लेके आए।
हम्म। हम्म।
आ, वो आश्रम है, आपको बताता हूँ, झुंझुनू में, और वो काफ़ी नामी आश्रम है। और वहाँ पर क्या होता है, डिवोटीज़ बन जाते हैं उसके बाद, बहुत लेके आए। और वहाँ से उनको पता लगा वो स्पिरिचुअली बहुत ज़्यादा अलाइंड है। तो उन्होंने वहाँ पर बहुत सारी बुक्स पढ़ी थी। जब उनसे, मैं तो अभी सिर्फ बाहर से देख रहा था ना, जब मैंने पूरा जाना उनको तो मुझे समझ में आया तो मतलब समंदर है। तो उन्होंने मुझे बुक्स का बताया, ओशो की बुक्स के बारे में उन्होंने बताया, रामानुजन की बुक्स के बारे में उन्होंने बताया।